हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, आज बहुत ही गाढ़ी, क्रीमी और बहुत ही डिलीशियस badam milkshake बनाएंगे जो पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए उसको देख लेते हैं। तो बारह से तेरह बादाम लिया है और पाँच से छः इलायची। बादाम को मैंने रात में ही भिगो दिया था और इसका जो छिलका है मैंने निकाल दिया है। इलायची को भी छील लेंगे और 500 ग्राम मैंने दूध लिया है। तो बादाम का पेस्ट बनाने के लिए मैंने छोटा सा ग्राइंडर लिया है। इसमें बादाम डालेंगे और इलायची को भी छील के इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा दूध डाल देंगे जिससे बहुत ही अच्छे से हमारा पेस्ट तैयार हो जाए। तो चल रहे हैं इसका पेस्ट तैयार करने। तो बादाम का पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब चल रहे हैं इसको बनाने। तो दूध को बॉयल करने के लिए मैंने रख दिया है और दूध में उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसको धीमी आंच में दस से पंद्रह मिनट तक पकाएंगे और इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर केसर नहीं है तो आप इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल सकते हैं, बस थोड़ी सी ही डालनी है और इसको अच्छे से हम पका लेंगे। तो दूध बहुत अच्छे से पक गया है। इसके बाद इसमें हम बादाम का पेस्ट जो बनाए थे उसको डालेंगे और इसको भी अच्छे से पका लेंगे। इलायची हमें फिर से डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इलायची को मैंने पहले ही पेस्ट बना लिया था। और इसमें हम शक्कर डालेंगे। शक्कर यहाँ पे मैंने 500 ग्राम दूध में 50 ग्राम शक्कर लिया है और इसको भी अच्छे से दो से चार मिनट तक पका लेंगे। और इसके बाद हम कस्टर्ड पाउडर को दूध में मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, 500 ग्राम दूध में डेढ़ स्पून मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम दूध डाल के इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे और उसके बाद हम इसे दूध में मिक्स करेंगे।
तो दूध में कस्टर्ड पाउडर डालते समय इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, जिससे इसमें लम्स ना पड़े। और इसको भी हम चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो इसको हम लगातार एक दो मिनट तक चलाते रहेंगे। उसके बाद इसको ठंडा करने के लिए तीन से चार घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में रखेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी हमारा badam milk shake बनके तैयार हो गया है। तो गैस को अब ऑफ़ करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए हम फ्रिज में रखेंगे। तो इसको तीन से चार घंटे के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया था और बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसको एक ग्लास में सर्व करेंगे और इसके बाद हम थोड़ी सी ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। तो फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम है, आप इसको ट्राई कर सकते हैं। पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।